जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फरवरी माह 2022 के अंतिम सप्ताह के कन्या राशि फल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए 22 फरवरी से 28 फरवरी तक का समय कैसा रहेगा, इन सात दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, क्या योग बनेंगे और इनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो हम बात कर रहे हैं 22 फरवरी से 28 फरवरी तक के कन्या राशि फल के बारे में। और इस सप्ताह की अगर हम शुरुआत देखें तो 22 फरवरी को त्रिपुष्कर योग बना हुआ है, जो बेहद खास है, यानी सप्ताह की शुरुआत एक उत्तम योग के साथ हो रही है। जो सप्ताह का अंतिम दिन है 28 फरवरी का दिन, इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग है। तो बहुत ही उत्तम योग में शुरुआत होगी, बहुत ही उत्तम योग में सप्ताह का अंत होगा और भी कई ऐसे योग बनने वाले हैं जो इस सप्ताह को विशेष बनाते हैं। एक तो इस सप्ताह में दो ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा और दोनों ही ग्रह एक ही राशि में गोचर करेंगे, मकर राशि में, जहां पहले से एक दो ग्रह मौजूद हैं, तो पंचग्रही योग का निर्माण भी इसी सप्ताह में होगा। इसके अलावा जो चंद्रमा की स्थिति होगी वो तुला राशि से गोचर करते हुए चंद्रमा मकर राशि तक जाएंगे। तो तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, इन चार भावों में चंद्रमा सक्रिय रहेंगे। इसी के अनुसार आपकी दिनचर्या में भी परिवर्तन होंगे। अब इस सप्ताह में जो ग्रहों का जमावड़ा एक साथ होने वाला है, एक साथ पांच ग्रह बैठने वाले हैं, तो इन पंचग्रही योग से कई तरह के लाभ देखने को मिलेंगे और कुछ सावधानियां भी होंगी। तो ये सब कुछ हम विस्तार से जानते हैं। बात करते हैं सप्ताह की शुरुआत से, बाईस फरवरी से। तो चंद्रमा यहाँ आपके द्वितीय भाव में बैठे हुए हैं। द्वितीय भाव है आपका धन का भाव। तो ये सप्ताह की शुरुआत काफी लाभदायक होने वाली है आपके लिए। आपके सितारे आपके जीवन को और बेहतर बनाने की तरफ अग्रसर रहेंगे। आपको जीवन के अपने मूल्यों का बस पालन करना है ताकि आप चीजों को बेहतर तरीके से समझ सकें और लाभदायक आय प्राप्त कर सकें, अपनी जो वित्तीय स्थिति है उसको स्थिर कर सकें। आपका परिवार आपके लिए कुछ ऐसे रोमांचकारी योजना बना सकता है, या ये कोई यात्रा का भी एक काम हो सकता है कि आपके लिए कोई यात्रा प्लान की जाए और अपने पूरे परिवार के साथ आप किसी यात्रा पर जाएं। तो ये बड़ा ही एंजॉय करने वाला समय आपके लिए रहेगा, जो आपको खुश करेगा, प्रफुल्लित करेगा। अपने रिश्तेदारों के साथ वक्त बिताने के लिए भी ये एक बहुत अच्छा है समय है। बहुत ही बेहतर तरीके से आपको उनके साथ समय बिताने का मौका मिलेगा, एक दूसरे को जानने का मौका मिलेगा और अपने रिश्तों को मजबूत बना पाएंगे।
देखिए, आपकी कंपनी, आप जहाँ काम करते हैं वहाँ से आपको कोई प्रोत्साहन दिया जा सकता है, कोई प्रोत्साहन की पेशकश जारी की जा सकती है, जो एक अलग ही अनुभूति देने वाली होगी, जो आपके विकास में आपकी मदद करेगी। जीवन में अपने लक्ष्य को प्राप्त करना आपका प्रथम एक कारण है कि आप अपनी हर चीज को बेहतर तरीके से समझते हैं, उसको बेहतर तरीके से पूरा करते हैं। आपके उच्च अधिकारी जो काफी समय से आपके ऊपर नजर रखे हुए थे, उनके ऊपर आप एक अच्छा प्रभाव छोड़ेंगे, जिससे आपको पुरस्कृत किया जा सकता है। प्रेम संबंधों में थोड़ी सावधानी शुरुआती दौर पर रखनी है। आ, किसी तरह के जब आप संवाद करते हैं, बात करते हैं, तो थोड़ी सी सावधानी रखते हुए आपको ये कार्य करना होगा, क्योंकि बात ही बातों में कुछ ऐसी स्थितियां हो सकती हैं कि आ, ना चाहते हुए भी बातें जो हैं वो आपको, यानी आपके साथी को बुरी लग जाएं। तो यहाँ थोड़ी सी जरा सावधानी रख के चलें। बाकी कार्यक्षेत्र में कामकाज का प्रेशर थोड़ा ज्यादा रहेगा मध्य माह में, जिसे निपटाने के लिए आपको मेहनत ज्यादा करनी पड़ सकती है। और कामकाज के सिलसिले में मध्य सप्ताह में कुछ यात्रा भी करनी पड़ सकती है। ये यात्रा लंबी भी हो सकती है, ये यात्रा छोटी भी हो सकती है। इसके अलावा आपके व्यवहार में इस सप्ताह में आपके व्यक्तित्व में सकारात्मक बदलाव होंगे और ये सकारात्मक बदलाव आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण रहेंगे। आपके कठिन से कठिन कार्य समय पर पूरे हो जाएंगे, जो एक बड़ी पॉजिटिव चीज है कि आप हर कार्य को समय से पूरा करते हैं। सेहत का थोड़ा सा ध्यान रखें और सेहत अच्छी होगी तभी आप अपने कामों को भी पूरा कर पाएंगे। आपके जो मित्र हैं, जो आपके सहयोगी हैं, उनके साथ सुख से ये सप्ताह बीतेगा। और घर परिवार से जुड़ा कोई बड़ा निर्णय जब आप अगर लेते हैं तो आपके जो स्वजन हैं, आपके जो परिवार के सदस्य हैं, उनकी भावनाओं का भी थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। किसी की भी अनदेखी ना करें जब भी आप किसी तरह का निर्णय लेते हैं। प्रेम जीवन की यदि बात की जाए तो प्रेम जीवन अच्छा है, लेकिन अपने निजी जीवन में किसी की दखल अंदाजी बिल्कुल ना आने दें। तीसरे व्यक्ति की दखल अंदाजी कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा तनाव दे सकती है, तो उसका ध्यान रखना है। क्योंकि जी देखिए, जीवन को सुखमय बनाने के लिए कई तरह की जरूरतों को समझना होता है, समय भी निकालना होता है, कुछ पल उनके साथ भी बिताने होते हैं, बहुत सी बातों को इग्नोर करना होता है, तब जाकर एक सफल जीवन आप जीते हैं। तो इसी चीज को आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना होगा। अगर आप शादीशुदा हैं तो दाम्पत्य जातकों के लिए सप्ताह की शुरुआत से ही संतान की तरफ विशेष ध्यान देने का संकेत है कि आपको अपनी संतान पर विशेष ध्यान देना होगा, चाहे वो उनके स्वास्थ्य संबंधी हो, चाहे वो उनके एजुकेशन संबंधी हो, तो ध्यान आपको जरूर रखना होगा। अगर आपकी आर्थिक स्थिति की बात करें तो वो ठीक ठाक रहेगी, लेकिन आपके घर का कोई सदस्य बहुत समय से अगर वो विदेश जाने के इच्छुक थे, प्रयास कर रहे थे, तो उनके लिए कुंडली में बड़ा अच्छा योग बना हुआ है। तो आपका जो विदेश में बसने का सपना है वो भी इस सप्ताह में पूरा होने की उम्मीदें बनी हुई हैं।
स्टूडेंट्स की बात करते हैं कि छात्रों के लिए ये जो सप्ताह है ये कैसा रहेगा, तो घर में किसी की सेहत खराब होने की वजह से मन थोड़ा खिन्न हो सकता है, जिसकी वजह से पढ़ाई में आपका मन न लगे। तो आपको अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगाना है और किसी भी तरह की नेगेटिविटी अगर है तो नेगेटिविटी को दूर करें। थोड़ा मेडिटेशन कर सकते हैं जो आपको काफ़ी बेनिफिट देने वाला होगा। वरना आपको अगर आप अभी अपनी जो एजुकेशन है, जो आपकी पढ़ाई है, उस पर ध्यान नहीं देंगे तो उसका खामियाजा आपको आगे उठाना पड़ सकता है। तो थोड़ा आपको यहाँ ज़्यादा सतर्क रहने की आवश्यकता है। कन्या राशि के स्वामी हैं बुधदेव और बुधदेव इस सप्ताह में 27 फरवरी से पंचग्रही योग में शामिल होंगे। जो पांच ग्रह हैं मकर राशि में हैं, शनि है, मंगल है, शुक्र है, चंद्रमा है और बुध है। ये पांच ग्रह मकर राशि में होंगे। मकर राशि में जो स्थिति है आपके पंचम भाव में, जो कि बुद्धि का है, संतान का है, प्रेम का है, तो एक तो प्रेम विवाह के योग बन रहे हैं, साथ में शुक्र भी मौजूद है, बुध भी मौजूद है। और यहाँ बुध की साथ होने से भी देखिए लक्ष्मी नारायण योग भी बनेगा, जो माँ लक्ष्मी को अपनी तरफ खींचने का कार्य करेगा। तो बस आपको क्या करना है, अपने सभी कामों पर बेहतर तरीके से ध्यान देना है ताकि आपको अपने कामों का पूर्ण लाभ प्राप्त हो सके। एक कार्य जरूर करें कि बुधवार के दिन तुलसी का पौधा किसी को दान में दें या फिर मंदिर में आप तुलसी का पौधा लगाकर आएं। और ये करना आपको बुध की तो कृपा का पात्र बनाएंगे, साथ में भगवान गणेश की भी कृपा आप पर होगी। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।